हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल रचना स्टडी पॉइंट पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं इंडियन जीएस से 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs आपकी आगामी परीक्षा कनिष्ठ सहायक के लिए। तो दोस्तों, बने रहिए वीडियो के अंत तक। तो शुरू करते हैं। आपका पहला प्रश्न है, कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुआ है दोस्तों मेहरगढ़ से, और मेहरगढ़ स्थित है आपका बलूचिस्तान पाकिस्तान में। दूसरा प्रश्न है, मनुष्य ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग प्रारंभ किया? मनुष्य ने सर्वप्रथम तांबा धातु का प्रयोग प्रारंभ किया था। तीसरा प्रश्न है, भारत में पुरापाषाणकालीन औजारों की खोज किसने की थी? भारत में पुरापाषाणकालीन औजारों की खोज की थी दोस्तों रॉबर्ट ब्रूस फुट ने, और रॉबर्ट ब्रूस फुट ने अठारह में भारत में पुरापाषाणकालीन औजारों की खोज की थी। चौथा प्रश्न है, प्राचीनतम आहत सिक्कों को साहित्य में क्या कहा जाता था? प्राचीनतम आहत सिक्कों को साहित्य में कहा जाता था दोस्तों कार्षापण। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। पांचवा प्रश्न है, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत के किस राज्य में हड़प्पा संस्कृति के सर्वाधिक स्थल खोजे गए? स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत के गुजरात राज्य से हड़प्पा संस्कृति के सर्वाधिक स्थल खोजे गए थे। दोस्तों, हड़प्पा सभ्यता की बात करें तो इसकी खोज हुई थी 1921 में दयाराम साहनी के द्वारा इसकी खोज की गई थी। छठा प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थान पर बृहत स्नानागार के अवशेष मिले हैं? बृहत स्नानागार के अवशेष मिले हैं दोस्तों मोहनजोदड़ो से, और मोहनजोदड़ो की खोज हुई थी दोस्तों 1922 में राखलदास बनर्जी के द्वारा। ठीक है। सातवां प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता काल में कौन सी लिपि सर्वाधिक प्रचलित थी? सिंधु घाटी सभ्यता काल में भावचित्रात्मक लिपि सर्वाधिक प्रचलित थी। आठवां प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थान पर सर्वप्रथम चावल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? सिंधु घाटी सभ्यता के लोथल से सर्वप्रथम चावल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, और लोथल आता है आपका गुजरात राज्य में। ठीक है। नौवां प्रश्न है, बौद्ध ग्रंथ त्रिपिटक के किस भाग में बुद्ध के धर्मोपदेशक का उल्लेख मिलता है? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सुत्त पिटक में। दसवां प्रश्न है, सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? सत्यमेव जयते लिया गया है दोस्तों मुंडकोश उपनिषद से। ग्यारहवां प्रश्न है, जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर महावीर स्वामी ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर थे दोस्तों महावीर स्वामी, और इन्होंने अपना पहला उपदेश दिया था दोस्तों राजगृह में। ऑप्शन नंबर बी सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम बौद्ध संहिता का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? प्रथम बौद्ध संहिता का आयोजन हुआ था दोस्तों अजातशत्रु के शासनकाल में।
और यह किस स्थान पर हुआ था? तो ये हुआ था दोस्तों आपके राजगृह में प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था। ठीक है। तेरहवां प्रश्न है, किस बौद्ध संगीति के आयोजन के बाद बौद्ध धर्म हीनयान एवं महायान दोनों भागों में विभाजित हो गया? जो आपकी चतुर्थ बौद्ध संगीति थी दोस्तों, उसके बाद आपके बौद्ध धर्म हीनयान और महायान दो भागों में विभाजित हो गया था। और जो आपकी चतुर्थ बौद्ध संगीति हुई थी दोस्तों, ये हुई थी आपकी कनिष्क के शासनकाल में। कनिष्क के शासनकाल में कुंडलवन श्रीनगर में आपकी चतुर्थ बौद्ध संगीति हुई थी। ठीक है। चौदहवां प्रश्न है, धर्म धर्मनिरपेक्ष साहित्य राजतरंगिणी की रचना किसने की थी? राजतरंगिणी की रचना की थी दोस्तों कल्हण ने। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पंद्रहवां प्रश्न है, सिकंदर के आक्रमण के समय मगध साम्राज्य का शासक कौन था? सिकंदर के आक्रमण के समय मगध साम्राज्य का शासक था दोस्तों घनानंद। और नंद वंश का जो संस्थापक था दोस्तों वो था आपका पद्मनंद। ठीक है। पंद्रहवां प्रश्न है, किस अभिलेख में सर्वप्रथम सती प्रथा होने का उल्लेख मिलता है? सती प्रथा होने का उल्लेख मिलता है दोस्तों एरण अभिलेख में। और जो एरण अभिलेख है वो है आपका भानुगुप्त का। ठीक है, ये भी आपने बिल्कुल याद रखना है। सोलहवां प्रश्न है, मेगस्थनीज किसके शासनकाल में भारत आया था? मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में भारत आया था, जो कि आपका मौर्य वंश का संस्थापक भी था। सत्रहवां प्रश्न है, कलिंग युद्ध के बाद अशोक ने किस बौद्ध भिक्षु से बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी? कलिंग युद्ध के बाद अशोक ने बौद्ध भिक्षु से उपगुप्त जो थे वो आप, उनसे आपकी बौद्ध धर्म की शिक्षा ली थी। किसने? अशोक ने। ठीक है। अठारहवां प्रश्न है, सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार किसके द्वारा किया गया था? सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार किया गया था दोस्तों रुद्रदामन के द्वारा। और जो आपकी सुदर्शन झील है इसका निर्माण किया गया था पुष्यगुप्त के द्वारा और यह स्थित है आपका सौराष्ट्र में। ठीक है, ये झील। नेक्स्ट है, गंधार और मथुरा शैली का विकास किसके शासनकाल में सर्वाधिक हुआ? गांधार एवं मथुरा शैली का विकास हुआ था दोस्तों सर्वाधिक कनिष्क के शासनकाल में। इक्कीसवां प्रश्न है, कश्मीर के मार्तंड सूर्य मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? कश्मीर के मार्तंड सूर्य मंदिर का निर्माण ललितादित्य मुक्तापीड ने किया था। बाईसवां प्रश्न है, भारत पर अरब आक्रमण की जानकारी किस पुस्तक से प्राप्त होती है? भारत पर अरब आक्रमण की जानकारी चचनामा से प्राप्त होती है।
तेईसवां प्रश्न है, भक्ति आंदोलन का प्रथम प्रचारक कौन था? शंकराचार्य जो थे वो भक्ति आंदोलन के प्रथम प्रचारक थे। चौबीसवां प्रश्न है, गुरु नानक निम्न में से किस सुल्तान के समकालीन थे? गुरु नानक इब्राहिम लोदी के समकालीन थे और गुरु नानक जी का जन्म हुआ था तलवंडी में। ये क्वेश्चन आपका परीक्षा में पूछा जाता है। पच्चीसवां प्रश्न है, निम्न में से किस शासक ने मयूर सिंहासन का निर्माण करवाया था? शाहजहां ने मयूर सिंहासन का निर्माण करवाया था। छब्बीसवां प्रश्न है, जहांगीर ने किस भाषा में अपनी आत्मकथा तुजुक ए जहांगीरी की रचना की थी? जहांगीर जहांगीर ने तुजुक ए जहांगीरी की रचना की थी दोस्तों फारसी भाषा में। और मुगलों की जो भाषा थी वो भी आपकी फारसी ही थी। किस यूरोपीय कंपनी का आगमन भारत में सबसे पहले हुआ था? सबसे पहले भारत में आगमन हुआ था दोस्तों पुर्तगालियों का। वास्को डी गामा सर्वप्रथम भारत आया था चौदह सौ अट्ठानबे में, ठीक है। अट्ठाईसवां प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पिचासी में एलन ह्यूम ने की थी। निम्नलिखित में से कौन चोरा चोरी कांड की वास्तविक तिथि है? चोरा चोरी कांड घटित हुआ था दोस्तों 15 फरवरी 1922 को। तीसवां प्रश्न है, किस घटना के कारण गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था? चोरा चोरी कांड के बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था। नेक्स्ट है, स्वराज दल की स्थापना किसने की थी? मोतीलाल चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने स्वराज दल की स्थापना की थी। और स्वराज दल की स्थापना कब की गई थी दोस्तों इनके द्वारा? 1923 में, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत रत्न से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला कौन थी? इंदिरा गांधी जो थी वो भारत रत्न से सम्मानित पहली भारतीय महिला थी। इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था दोस्तों उन्नीस सौ बहत्तर में। नेक्स्ट है, भारत की प्रथम मिस इंडिया कौन थी? रीता फारिया जो थी वह भारत की प्रथम मिस इंडिया थी। नेक्स्ट है, भारत का प्रथम ई कोर्ट कहाँ पर था? भारत का पहला ई कोर्ट था अहमदाबाद में। नेक्स्ट है, भारत में प्रथम परमाणु रिएक्टर की स्थापना कहाँ हुई थी? भारत में प्रथम परमाणु रिएक्टर की स्थापना हुई थी दोस्तों ट्रॉम्बे में, और यह स्थित है आपका मुंबई के नज़दीक में, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत का प्रथम बायोस्पर बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व है दोस्तों नीलगिरी। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत के प्रथम महिला न्यायालय की स्थापना कहाँ हुई थी? भारत के प्रथम महिला न्यायालय की स्थापना मालदा में हुई थी।
नेक्स्ट है, भारत का पहला डाक टिकट कहाँ से मुद्रित हुआ था? भारत का पहला डाक टिकट मुद्रित हुआ था कोलकाता से। भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की स्थलबद्ध झील कौन सी है? सांभर झील भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की स्थलबद्ध झील है। भारत का सबसे बड़ा पशु मेला कहाँ लगता है? सोनपुर बिहार में भारत का सबसे बड़ा पशु मेला लगता है। इकचालीसवां प्रश्न है, बाबर ने किस भाषा में अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी की रचना की? बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी की रचना की थी तुर्की भाषा में। बयालीसवां प्रश्न है, चौसा का युद्ध किसके मध्य हुआ था? चौसा का युद्ध शेर खां और हुमायूं के मध्य हुआ था। नेक्स्ट है, शेर शाह का मकबरा कहाँ स्थित है? शेर शाह का मकबरा स्थित है सासाराम में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित सत्याग्रहों में से सत्याग्रहों में से किसका नेतृत्व महात्मा गांधी ने नहीं किया था? महात्मा गांधी ने नहीं किया था दोस्तों बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व। जो बारदोली सत्याग्रह था इसका नेतृत्व किया था सरदार पटेल ने। ठीक है, बाकी सबका नेतृत्व महात्मा गांधी ने किया था। पैंतालीसवां प्रश्न है, भारत में रैयतवाड़ी बंदोबस्त की शुरुआत सर्वप्रथम कहाँ से हुई थी? तमिलनाडु से भारत में रैयतवाड़ी बंदोबस्त की शुरुआत हुई थी। दिल्ली में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? बहादुर शाह जफर ने दिल्ली में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व किया था। रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में सामना करना पड़ा। जो रानी लक्ष्मीबाई का अंतिम युद्ध था उसमें उन्होंने सामना किया था ह्यूरोज का। अंग्रेज थे ये, ह्यूरोज से इनका सामना हुआ था इनके अंतिम युद्ध में। अड़तालीसवां प्रश्न है, गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर हुए। गांधी इरविन समझौते पर 1931 ईस्वी में हस्ताक्षर हुए। उन पचासवां प्रश्न है, अगस्त प्रस्ताव के समय भारत का वायसराय कौन था? लिन लिथगो जो था वो अगस्त प्रस्ताव के समय भारत का वायसराय था। पचासवां और आज का आखिरी प्रश्न है, कौन सी महत्वपूर्ण घटना जलियांवाला नरसंहार के तुरंत पूर्व घटी थी? जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद हुआ था दोस्तों रोलेट एक्ट का बनना। ठीक है, और रोलेट एक्ट बना था आपका 26 जनवरी 1919 को आपका रोलेट एक्ट बना था। तो इसका right answer option number B हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी आपकी आज की इंपॉर्टेंट वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Okay, thank you.